Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा IBPS PO और clerk एग्जाम के लिए कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड English questions, और ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। इस समय इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं सभी बैंकिंग एग्जाम्स में, तो इनको देखेंगे कि किस तरीके से कर सकते हैं। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं और डेफिनेटली ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब देखिए, यहाँ पर एक ये क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन, इसमें एक सेंटेंस दिया है और सेंटेंस में पांच वर्ड्स को हाईलाइट किया गया है। पहले चार वर्ड्स होते थे, अब पांच वर्ड्स वाले भी ये क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो इसमें वर्ड्स की पोजीशन को आपको रीसफल करना पड़ता है, यानी एक्सचेंज करना पड़ता है ताकि वो सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट हो और कॉन्टेक्चुअली सही हो। ठीक है, तो कौन से वर्ड्स की पोजीशन आपको चेंज करनी है उसके अकॉर्डिंग फिर यहाँ से इसमें आपका आंसर बनता है। अब देखिए, यहाँ से यदि आप इसको पढ़ें तो देखिए देखिए इस वीडियो क्लास में मैं दस क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा और सभी क्वेश्चंस लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं, डेफिनेटली ये पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो क्लास को पूरा आप एंड तक देखिए और इन क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। देखिए, यहाँ से हम पढ़ते हैं, it is in the humans race interest to ensure that animals are treated well. देखिए, यहाँ तक तो ये सेंटेंस सही है कि क्योंकि हम या तो ह्यूमंस को अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं या एनिमल्स को अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं, यानी ये ट्रीट जो वर्ड है ये एनिमल्स या ह्यूमंस के साथ ही इस्तेमाल होता है। तो इसका मतलब यहाँ तक ये सेंटेंस ग्रामेटिकली एंड कॉन्टेक्चुअली सही है। अब देखिए, देयर प्रैक्टिसेस नॉट इंक्रोच। देखिए, इंक्रोच का मतलब होता है अतिक्रमण करना, यानी किसी टेरिटरी में इलीगली घुस जाना, उसको हम बोलते हैं इंक्रोचमेंट, अतिक्रमण करना। तो देखिए, यहाँ प्रैक्टिस एक वर्ड आ रहा है, देयर प्रैक्टिसेस नॉट इंक्रोच। प्रैक्टिसेस को हम इंक्रोच नहीं करते, हम किसी एरिया को इंक्रोच करते हैं या किसी की टेरिटरी को इंक्रोच करते हैं। ठीक है, तो प्रैक्टिसेस वर्ड डेफिनेटली यहाँ पर गलत है, यानी सी को चेंज करने की जरूरत है। तो यदि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक वर्ड दिया है हैबिटेट्स, हैबिटेट्स भी एरिया ही होता है, तो डेफिनेटली यहाँ पर यदि हम हैबिटेट लगा दें तो ये थोड़ा सा सही हो सकता है। Their habitat not encroached and their farm practices are cleaned up. उनकी जो फार्म प्रैक्टिसेस हैं उनको क्लीन अप किया जाए और उनके हैबिटेट को इंक्रोच नहीं किया जाए। यानी यहाँ पर हैबिटेट को और देखिए हैबिटेट किस में आ रहा है, ई में आ रहा है हैबिटेट, और प्रैक्टिस किस में आ रहा है, सी में आ रहा है। तो इन दोनों वर्ड्स को यानी हैबिटेट को और प्रैक्टिसेस को एक्सचेंज करने की जरूरत है, यानी C and E, C and E को एक्सचेंज करने की इसमें ज़रूरत है। तो इसमें आपका जो सही आंसर होगा वो थर्ड। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को आपको करना होता है। काफ़ी ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन को हम देखते हैं, और जिस तरीके से मैंने करवा, मैं इनको लॉजिकली आपको सॉल्व करवा रहा हूँ वैसे ही आपको करना है एग्जाम में। देखिए, ideally the union government should double the current year's budgetary scheme. देखिए, बजटरी स्कीम्स नहीं होती, बजटरी स्कीम्स नहीं होती, बजटरी के साथ स्कीम वर्ड नहीं आ सकता। बजटरी यहाँ पर इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं, डबल करने की बात कर रहे हैं। तो डबल हम या तो फंड को करते हैं, जो हमारा फंड होता है बजट में, जो हमारे एक्सपेंडिचर्स होते हैं, तो स्पेंड वर्ड यहाँ पर डेफिनेटली आ सकता है। ठीक है, budgetary spend for each of its schemes in the rural and agricultural sector. यहाँ पर स्कीम वर्ड सही होगा, यहाँ पर स्पेंड वर्ड सही होगा, यानी ए एंड बी इनको एक्सचेंज करने की जरूरत है। तो इसमें देखिए ए एंड बी एक ऑप्शन दिया है, लेकिन इसके साथ सी एंड डी भी दिया है, इसका मतलब सी एंड डी को भी आपको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए perhaps a fifty percent increase now. अब देखिए पोस्टपोन्ड का तो यहाँ पर कोई सेंस ही नहीं बन रहा, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप परहैप्स लगा सकते हैं, perhaps a fifty percent increase now and a postponed doubling the following years. ठीक है, जो डबल अमाउंट कर रहे हैं स्पेंडिंग का उसको हम पोस्टपोन कर सकते हैं, उसकी इसमें बात हो रही है। तो डेफिनेटली इसमें A B and C D ये इसमें सही आंसर आपका होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी ट्रेंड में हैं और इसमें एग्जामिनर आपका देखता है कि वर्ड्स की आपकी नॉलेज कैसी है, किस तरीके से वर्ड्स को आप सूटेबली प्लेस करते हैं सेंटेंस में। अब देखिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, डॉक्टर्स एक्सप्लेन। देखिए डॉक्टर्स में एस लगा हुआ है, यानी ये प्लूरल नाउन है, तो एक्सप्लेन तो सही है और डॉक्टर एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो यहाँ पर ये जो वर्ड है ये कॉन्टेक्चुअली सही है। Doctors explain that an animal और bird in a undesirable stressed environment and watching another being killed will have constrained reaction <coughs> sorry with itself. देखिए रिएक्शन जो वर्ड है इसके साथ कंस्ट्रेंड वर्ड नहीं आ सकता। रिएक्शन अनडिजायरेबल हो सकते हैं जिसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो डेफिनेटली, और एनवायरनमेंट जो है, एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट डेफिनेटली अनडिजायरेबल भी हो सकता है, लेकिन एनवायरनमेंट के साथ कंस्ट्रेंड वर्ड यहाँ पर ज़्यादा क्लोज है, क्योंकि हम एनिमल और वर्ड्स को एक पिंजरे में रखने की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो वो कंस्ट्रेंड होता है, वो एक कन्फाइंड एनवायरनमेंट होता है, उसकी इसमें बात हो रही है। तो अनडिजायरेबल रिएक्शन डेफिनेटली हो सकते हैं और एनवायरनमेंट जो है वो कंस्ट्रेंड हो सकता है। तो इसमें बी एंड ई काफ़ी क्लोज है ये क्वेश्चन, बी एंड ई को इसमें चेंज करने की ज़रूरत है। अब देखिए इस तरह के सेंटेंसेस में एक ऑप्शन और रहता है नो इंटरचेंज रिक्वायर्ड, तो ये भी आपको देखना होता है, लेकिन इसमें डेफिनेटली बी एंड ई को आपको चेंज करना पड़ेगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट इसमें नो इंटरचेंज रिक्वायर्ड लगा सकते हैं, आ, लेकिन अगर बारीकी से आप इसको थोड़ा सा एनालाइज करें तो बी एंड ई इसमें सही ऑप्शन आपका होगा, ठीक है।
चलिए कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं। Your hygiene and better farm practices in the meat industry if you do not want to have disease ridden ridden meat coming to ensure table. यहाँ पर देखिए टेबल के साथ इंश्योर वर्ड नहीं लग रहा, इंश्योर आपका यहाँ पर लग सकता है, टेबल के साथ योर वर्ड लग सकता है, योर टेबल, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इंश्योर लगाएँ तो ensure hygiene and better farm practices in the meat industry if you do not want to have disease ridden meat, मतलब यदि आप चाहते हैं कि बीमारियों से भरा हुआ मीट आपके घर नहीं आए तो आपको हाइजीन का ध्यान रखना पड़ेगा, इंश्योर करना पड़ेगा उसको। तो यहाँ पर इंश्योर डेफिनेटली आएगा और यहाँ पर टेबल आएगा, यानी ए इसमें एक चेंज होगा और एक सी इसमें चेंज होगा। म्यूटेटिंग डेंजरसली, एक सेकेंड इसको आगे देख लेते हैं। ए एन सी, देखिए ए एन सी इसमें यहाँ पर भी दिया है, ए एन सी यहाँ पर भी दिया है, यानी बी एन ई को भी आपको देखना पड़ेगा। Jumping species and mutating and infect dangerously to mutating and kill human, नहीं ये सही है। Jumping species and mutating dangerously, mutating का मतलब फैलना उसका, ठीक है। Species and mutating dangerously to infect and kill human reactions within itself, ठीक है। तो ए सी ही इसमें आंसर होगा आपका, सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा, यानी डी एन ई को चेंज करने की जरूरत नहीं है, वो सही है। आगे देखते हैं, agriculture promotion undertaken have been, नहीं अंडरटेकन वर्ड गलत लग रहा है यहाँ पर। एग्रीकल्चर प्रमोशन, प्रमोशनल एक्टिविटीज, यहाँ पर एक्चुअली एक्टिविटीज आना चाहिए। Activities, agriculture promotional activities have been undertaken, उनको लिया गया है। तो ए एंड बी को इसमें डेफिनेटली चेंज करने की ज़रूरत है और इसमें और कोई ऑप्शन नहीं है। Additional provisioning should not unduly stretch, हाँ ये सही है, ए एंड बी ही इसमें सही आंसर होगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना होता है। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको और एक्सप्लेन करके बताता हूँ। देखिए ये फ्रेज रिप्लेसमेंट के कुछ क्वेश्चंस हैं और इसमें ये जो अंडरलाइन वाला फ्रेज है इसको आपको देखना होता है कि ग्रामेटिकली एंड कंटेक्चुअली हर तरह से ये सही है या नहीं। यदि सही नहीं है तो बेटर ऑप्शंस के साथ इसको आपको एक्सचेंज करना होता है, और यदि पहले से सही है तो नो रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड इसका आंसर होता है। देखिए while this progress is heartening there are certain indicators where focused attention is required. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? देखिए वाइल के थ्रू हम कॉन्ट्रास्ट दिखाते हैं दो दो स्टेटमेंट्स में। एक तरफ हम बोल रहे हैं कि ये प्रोग्रेस जो है ये हार्टनिंग है, ये प्रोग्रेसिव है, ये अच्छी है, इनकरेजिंग है। हार्टनिंग का मतलब इनकरेजिंग, ठीक है। एक तरफ तो ये प्रोग्रेस इनकरेजिंग है, लेकिन दूसरी तरफ कुछ इंडिकेटर्स ऐसे हैं जहां पर फोकस्ड अटेंशन रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो इंडिकेटर्स के साथ सर्टेन वर्ड सही है, देर आर भी सही है, अब देखिए हार्टनिंग की जगह यहाँ पर हार्टिंग वर्ड लिखा हुआ है जो कि गलत है। हार्टनिंग देयर आर, देखिए इंडिकेटर्स जो है ये नाउन है और सर्टेन जो है एडजेक्टिव है, ठीक है। तो ये सेंटेंस आपका सही है, इसमें कोई रिप्लेसमेंट की ज़रूरत नहीं है। सर्टेनली नहीं होगा, ए सर्टेन भी नहीं होगा क्योंकि इंडिकेटर्स हैं, बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं, तो देयर इज भी नहीं होगा। तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन का आंसर होगा first, that is no replacement required. अब देखिए यहाँ पर हम देखते हैं in subsequent versions of the index continue efforts need to be, देखिए एक सेकेंड, एफर्ट के साथ हम डन नहीं लगाते, मेक लगाते हैं, जैसे मेक मिस्टेक्स, ठीक है। तो एफर्ट्स नाउन है तो यहाँ पर एडजेक्टिव चाहिए, एडजेक्टिव इसका होगा कंटिन्यूड, कंटिन्यूड। तो इसमें continued efforts need to be made, efforts plural noun है इसलिए नीड में एस नहीं लगेगा। नीड टू बी डन ये थोड़ा सा गलत होगा, नो रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड नहीं होगा, कंटिन्यूड एफर्ट नीड में एस नहीं आएगा और इसमें टेकन वर्ड भी नहीं आएगा। यानी ये वाला जो ऑप्शन है continued efforts need to be made, efforts के साथ नीड में एस नहीं लगेगा क्योंकि ये प्लूरल नाउन है और एफर्ट्स के साथ हम मेड वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, डन का नहीं करते, ठीक है। तो इसमें फिफ्थ जो है ये काफ़ी काफ़ी क्लोज क्वेश्चन है, ये फिफ्थ इसमें सही आंसर आपका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं the point regarding the quality of audits is well taken but then there will always be black sheep in every fraternity and penal laws should be implemented rigorously to rigorously to install, uh, installing नहीं होगा, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, rigorously to install some fear, any fear नहीं होगा, एनी फियर नेगेटिव में आता है, नो रिप्लेसमेंट भी नहीं होगा। हाँ <clears throat> रिगरसली वर्ड सही है, rigorously to instil some fear, इसमें फिफ्थ आपका सही आंसर होगा। रिगरसली टू इंस्टॉलिंग नहीं होगा, कुछ फियर को डालना, कुछ फियर को वहां पर इंप्लीमेंट करना, फिफ्थ इसमें सही आंसर आपका होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आ, ये स्पॉटिंग के कुछ क्वेश्चंस हैं। Giving the reality of most farmers currently reeling under the effects of two years of drought, unreasonable rains and floods, the yearly grant should be raised to nine thousand in two installment. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। और देखिए इसमें क्या हो रहा है कि इसमें हम ये बोल रहे हैं कि आ, जो फार्मर्स हैं वो बहुत परेशानी में हैं, ड्राउट है, अनरीजनेबल रेन्स एंड फ्लड्स के नीचे दबे हुए हैं। तो इसको देखते हुए उनका जो ईयरली ग्रांट है, जो गवर्नमेंट उनकी मदद करती है, उसको नाइन थाउजेंड तक हमें बढ़ा देना चाहिए। इस, इस फैक्ट को यदि हम कंसीडर करें, इस फैक्ट को कंसीडर करते हुए, तो देखिए इंग्लिश में एक फ्रेज होता है गिवन। गिवन का मतलब होता है कंसीडरिंग।
मतलब यदि हम इन ज़्यादातर फार्मर्स की सच्चाई को, उनकी रियलिटी को कंसीडर करें तो ये देखते हुए हमें 9000 तक उनका ईयरली ग्रांट बढ़ा देना चाहिए। तो यहाँ पर हमें गिविंग जो वर्ड है इसके स्थान पर हमें लिखना चाहिए गिवन, जिसका मतलब होता है कंसीडरिंग। यानी ए इसमें आपका गलत है, लेकिन ए दिया कहाँ पर है? ए दिया है फोर्थ में, तो आपका आंसर होगा इसमें फोर्थ। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना होता है। This grim truth is reared its face again as the international scientific community now investigates the source of mutating coronavirus. मतलब इसमें कोरोना वायरस के बारे में ये बोल, बोला जा रहा है कि ये जो ग्रिम ट्रुथ है, ये जो दुखदाई सच्चाई है, इसने अपना चेहरा फिर से मोड़ दिया है, मतलब फिर से हमें इसको फेस करना है। The grim truth has reared its face, यहाँ पर हैज वर्ड सही होगा, ठीक है, यानी ए इसमें आपका सही आंसर होगा। ए दिया कहाँ पर है? ए दिया है सेकंड में, तो सेकंड इसमें सही आंसर होगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, ऐसे क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं प्री में, IBPS PO में और clerk में, और मेंस लेवल के कुछ क्वेश्चंस आगे मैं कराऊंगा आपको आगे के वीडियो क्लासेस में। तो इस चैनल पर यदि आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि कैसा लगा ये वीडियो क्लास, कैसे लगे ये क्वेश्चंस। तो इस सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.